इस्राइल की टेंग गाजा शहर को चारो ओर से घेर कर खड़े होएं गाजा के अंदर इस्राइली फोर्स और हमास के बीच आमने सामने का अब जमीनी युद्ध चल रहा है इस्राइली सेना सुरंगों में चिपे हमास के लडाकों को चुन चुन कर मार रही है हमास का दम निकलता जा रहा है इतने हमले किये जा रहे है इस्राइल की सेना सुर्णवाइब गाजा सिटी पूरी दरह से घेर चुकी है इस्राइल डिफेंस वूर्स यानि आईडी अपने गाजा को पूरी दरह से घेर लिया है गाजा सिटी की सीमा की इंच धर इंच इंच इंट पर आईडी अपने पहरा बिचा दिया है इन जवानों की उंगलियां बंदूग के ट्रिगर पर है एक ओडर और चलनी चलनी गाजा के गेट पर इस्राइल के टैंक खड़े हैं इस्राइल के इंतकाम की आग गाजा को जला रही है क्या हम गाजा की गली-गली लाशें बिचल की? खूण ही खूण होगा गाजा की गलियों में अगर वक्त रहते विश्च विरादरी ने कोई फैसला नहीं किया शांती के सफेद कबूतर उड़ाने से नहीं समीन पर उतर कर आक्शन से मिलेगा हल इसरेल युद का लेकिन ये हल किसे चाहिए इसकी डीटेल जाननी बहुत ज़रूरी है लेकिन उसके पहले खबर घिर चुकी सिटी घाजा की पहले इसे नक्षे पर समझने की कोशिश करते हैं घाजा सिटी घाजा के उत्तर हिस्से में है दक्षुनी हिस्से में मिस रहे और पूरे पूरब में इसरेल की सीमा फैली है अब हमास के लड़ाकों से सीधी लड़ाई हो रही है आईटी एफ की प्रवक्ता ने कहा है हमारे सैने, हत्यारों और एरक्राफ्स के जरिये हमास की कमांड सेंटर, लॉंचिंग पोजिशन, सोरंग और दूसरे ठेकानों पर हमला कर रहे हैं हम हमास को खत्म करने की जंग में हैं इस समय सीजबाय पर विचार भी नहीं किया जा रहा है तरसल अरब देशों के किसी बड़े अक्शन से पहले इसराइल गाजा पट्टी पर कपजा कर लेना चाहता है साथ अक्टूबर के बाद सहीं गाजा पट्टी पर बम और गोले बरसाए जा रहे हैं लेकिन अब सेना ने पूरी तरसे गाजा पट्टी को घेर लिया है और जमीनी आक्रमन की तयारी अब की जा रही है अब देखना होगा कि हमास कब तक इसराइल के तोप और टैंक के सामने टिकता है टाइमस ओफ इसराइल के मुताविक इसराइली सेना ने सिर्फ 24 घंटे में करीब 150 हमास लड़ाकों को मार गिराया हमास से लडाई में आईडियेफ के गरीब 23 सैनिकों ने अपनी जान कबान दिल इसराइल की सेना ने गाजा में हमास की सुरंगों को तोड़ना शुरू कर दिया है टाइमस ओफ इसराइल के रिपूट के मुताविक सुरंगों को फिलाल गाजा के उन इलाखों में तोड़ा जा रहा है जो इसराइल के कब्जे में हैं इन्हें तोड़ने के लिए इस्रैली इंजीनियर्स विसफोटर और रोबोर्स का इस्तिमाल कर रहे हैं। IDF की सदन कमांड के हैट को सुनकर पिक्चर बहुत क्लियर हो जाएगी। हो सकता है शुरुआत में हमास पर इन सुरंगों से हमले करें। इन सुरंगों की एंट्री बंद कर दें। हमास के कमांडरों को अंदर ही दम उट कर मारेगी। यह टनर अबातंक्यों की खबर बनेगी। सिर्फ चार सवालों के जवाब में छिपा है गाजा सिटी को बेवकर नस्तो नाबूत करने का नेतन्याहू का प्यांद इसकी डेटेल बताने से पहले इसरेयल के प्रधान मंत्र बेनमिन नेतन्याहू की नई भोशना सुन लीजी हम जंग के चरम पर पहुँच गए हैं हमें कई प्रभावशाली सफलताएं मिली हैं हम गाजा शहर के बाहरी इलाकों को पार कर चुके हैं और लगातार आगे पढ़ रहे हैं नेतन्याहू के इस बयान के पहले अमेरिका के ड्रून गाजा में ड्यूटी पर जुट गए हैं इन ड्रूनों को बंधकों का पता ढूणने के जिम्मेदारी सुपी गई है कम से कम 240 लोगों को हमास ने बंधक बना कर रखा है अब इन बंधकों के परिवारों को हमास की ओर से चिठी भेजी जा रही है बंधकों की रिहाई का मुद्दा बहुत बड़ा है और इसका हल उतना ही मुश्किल इसरेल का फोकस इस सुवक्त हमास के सर्वनाश पर है हमास की ओर से ये कहे जाने के बावजूद के इसरेली हमले में 50 बंधकों की मौत हो गई है नेतन याहू नहीं रुके एक और रिफ्यूजी कैम पर हमला हुआ है जबालिया की तरह यहां भी हमास के लड़ापों के छुपे होने की बात थी लेकिन यही नहीं इसरेल गाजा के पूर पूर में बारूद भर रहा है गाजा के स्वास्त मंत्राले के मताबे पुरेज रिफ्यूजी कैम में 15 लोगों की मात होई यहां 46,000 फिलिस्तिनी शरणार्थी रहते हैं इसके पहले 31 अक्टूबर और 1 नवंबर को इसरेल ने गाजा के सबसे बड़े जबालिया रिफ्यूजी कैम पर हमला किया था इस भीच इसरेल की सेना का दावा है कि हमास का प्रमुक्नेता इसमाईल हानिया अपने नीची फ्राइवेट जट से इरान के दोरे पर जाने की तयारी कर रहा है आज जिस तरह से घाजा सिटी को इस्रेयल ने घे रहा है उसी तरह रूस की सेना ने भी यूपरेन की राजधानी कियू को घेर लिया था कियू अड़ा रहा और पते अब तक विजय से दूर है लेकिन घाजा सिटी कियू नहीं है गाजा सेटी में न ट्रेंड सेना है ना उतने बड़े पैमाने के हत्यार है ना हमास के इतने लड़ाके हैं कि वो इसरेल की तक्विकों से लैस सेना का सामना कर सके नतीजा थे हैं कि घाजा सिटी में इस्रेयल की सेना जितना अंदर हो सेगी घाजा सिटी का उतना हिस्सा इस्रेयल का हो जाएगा घाजा हर सेकंड स्वाह हो रहा है इस बीच अमेरिका और एज्रेल के अधिकारी घाजा पट्टी के भविश्य कोले कर चर्चा कर रहे हैं अमेरिका की विदेश मंत्री एंटरी बिंकन ने संसत में बताया कि सरकार इस मामले में कई विकल्पों पर चर्चा कर रही है अमेरिका के विदेश मंत्रे एंटरी बिंकर को सुनिया हम पुराने धांचे पर वापस नहीं लोट सकते जब हमाज गाजा पर शासन करता था इसरेल बे गाजा पर कंट्रोल नहीं कर सकता है ये बात उनके अधिकारियों ने खुद स्विकारी है ऐसे में हम दूसरे देशों के साथ मिलकर दूसरी संभावनाओं पर विचार कर रहे हैं इसरेली अधिकारियों ने भी कई बार कहा है कि वो गाजा पर कब्जा नहीं करना चाहते हैं गाजा पर शासन कौन करेगा इस पर अभी से चर्चा शुरू है मतलब कहीं न कहीं इसरेल और अमेरिका के सामने इस्थिती साफ है कि हमास का स्थित्व दो चार दिनों से ज़्यादा का नहीं है लेकिन क्या ये इतना आसान है अगर इसरेल गाजा से हमास की शासन को खत्म करने में काम्याब हो जाता है तो ऐसे में घाजा सरकार हो लेकर फिलहाल तीन विकल्पों पर चर्चा हो रही है पहला घाजा के आसपास के चित्र में मौजूद देश सरकार चलाएं इस दोरान अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी और फ्रांस की सेनाएं निगरानी करें की दूसरा, घाजा में मल्टी नैशनल पोर्स और अब्जर्बर ग्रुप यानि MFO की मदद से एक शांती सेना तैनाथ की जा सकती है जो फिलहाल इसरैल मिस्र बॉर्डर पर मौजूद सिनाई पैनेंसुला में तैनाथ है तीसरा, आखिरी ऑप्शन जिस पर विचार किया जा रहा है वो ये है कि UN की निगरानी में घाजा में एक और अस्थाई सरकार का गठन हो अमेरिका इस स्टैन्ड पर करेक्ट है कि घाजा में एक लॉंग टम समाधान भूनना बेहत ज़रूरी है वहाँ एक प्रभावी सरकार की जरूरत है जो कानून विवस्था को बहाल कर सके लेकिन ये सरकार किसकी मदद से या किसके इशारे पर चले दिक्कत यहाँ है अमेरिका की पोशिश है कि घाजा की सरकार की कमान उसके और पश्चिमे देशों के हाथ में हो अरब चाहते हैं कि घाजा उनका हो जाए लेकिन इस बीच घाजा के 20 लात लोग हैं जिने कोई भी देश शरन देने के लिए तैयार नहीं है एक मिस्र को छोड़का जिसने राफा बॉर्टर खोला लेकिन लिमिट है गाजा भी युकरेन की तरह वो युद भूमी है जहां जमीन पर किसी और देश की सेना लड़ रही है और सेना के हाथ में हत्यार किसी और देश के हैं और सेना किसी और देश के लड़ने का मकसद पूरा कर रही है गाजा में हमास लड़ रहा है जिसकी जीतने की कोई सूरत नजर नहीं आती मतलब हारते है लेकिन अगर गाजा में हमास हारा तो गाजा कितने टुक्डों में बटेगा कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि युद में हर पल हालाद बदलते है गाजा पहले इड़ दर इड़ गिरा अब दीवार दर दीवार ठह रहा है इस्रैल के हमदर्धी के टुक्डों पर 20 लाख फिलिस्तिनी जीने को मजबूर है लेकिन खुद को फिलिस्तिनी लोगों का सबसे बड़ा नेता होने का दावा करने बाला इस्माइल हानिया गाजा के लोगों को उनके हाल पर छोड़ विदेश भाग रहा है हमास के दूसरे कई टॉप के नेता पहले से तुर्की और कतर में अश्वाराम की संदगी गोजार रहे हैं इधर गाजा में बच्चे मर रहे हैं, महिलाएं मर रही हैं, पोरुष जलाए जा रहे हैं और हमास सिर्फ गीदर भवकिया दे रहा है, देख लेने की